सिदय कामाला माध्ये राजितं निर्विकल्पं सद सद खिल भेदा आती तमेक स्वरूपं प्रकृति विकृति शुन्यम् नित्यमानन्द मूर्तिम् विमलपरमहं सम् रामकृष्णं भजामहा विमलपरमहं सम् रामकृष्णं भजामहा परमहं सह विजयम् मम मनसे चतस्रह इच्छाह उद्धूताह संती प्रथमा इच्छाह विरिंताक मच्यसारह खादनीयह ग्वितिया इच्छाह शिवनाथ शास्त्री मेलनीयह त्रुतिया इच्छाह भक्ताह जपमालाम भ्रामयंताह हरिनाम उच्चरंती यत। तत द्रष्टव्यम् चतुर्थी इच्छा अष्टमी दिने अष्ट आणकस्य कारणम भगवते अर्प्यमानम मद्यम् तांत्रिक भक्तेभ्यह दातव्यम् ते तत यदा पिबंती तदा मया द्रष्टव्यम् अनंतरम् मया तेभ्यह प्रणामह करणीयह नरेंद्रह परमहम्सस्य पुरतह उपविष्टह आसीत। परमहम्सह यदा वदतिस्म तदा स्वस्य प्रेष्ठशिष्यह नरेंद्रह तेन द्रिष्टह सहसा सहा उत्थाय स्थित्वा स्वस्य एकं पादं नरेंद्रस्य जानोह उपरी ब्रिधं स्थापयित्वा स्थितवान सह समाधिस्थः आसीत। संपूर्णतय बाह्य ज्ञान शुन्यह आसीत। तस्य नेत्रे निर्णिमेशं पश्यंती आस्ताम। सह स्वगतं सचिदानंदह सचिदानंदह इती वदन्नासीत। स्थूलं सूक्ष्मं कारणं महाकारणंच इती स्तर चतुष्टयं अस्ति। मनह यदा महाकारणं प्रविशति तदा मुखात वचनं नैवनिस्सरति। इश्वरकोटिही महाकारणं प्राप्य प्रत्यागंतुम् शक्नोति। अवतारादयह इश्वरकोटयह तैही उपरि आरुह्य गंतुम् शक्यते। सोपानानाम द्वारा अवतीर्य अधहा अगत्य तत्र संचरितुम् अपिशक्यते। चतुर्षु स्तरेशु स्वस्य इच्छानु गुणं संचरितुम् तैही शक्यते। सप्त अट्ट युत राजप्रासादे अपरिचितानाम कृते केवलं अधस्तने अट्टे प्रवेशह। किन्तु राजकुमारह सप्तसु अट्टेशु स्वस्य इच्छानु गुणं संचरती। वेदे होमा पक्षिन्याह कथा अस्ति सा आकाशे महति अउनत्य भवती सा तत्र अंडम स्थापयती सा कियति अउनत्य भवती इत्युक्ते तस्याहा अंडहा अनेक दिन पर्यंतम अधहा पतन्येव भवती अंडहा पतन्येव भित्वा शावकह भवती अनंतरम शावकह पतन्येव भवती अनेक दिवस पर्यंतम सहा पतन्येव गच्छती पतन्येव सहा नेत्रे उन्मीलयती भूमेहे समीपे यदा आगच्छती तदा सहा चैतन्यम प्रापनोती तदा मम भूमिस पर्षह भवती चेत निश्चयेन मम मरणम भवती इती तेन ज्ञायते तदा सहा शावकह चीतकारं कुर्वन मातरं प्रती साक्षात उड्डीय गच्छती भूमिही एव तस्य मृत्युस्थानं भूमिदर्षन समनंतरम एव तस्य भयं जातं तस्मै केवलं माता आवश्यकी माता तस्मिन उन्नते आकाशे अस्ती ताम प्रती साक्षात उड्डीय गच्छती तदा सहा अन्यत्र कुत्रापी दृष्टिम नस्थापयती तथा एव नित्यसिद्धाह सर्वदा अउनत्य भवंती ते अवतीर्य अधाह न आगच्छंती अवतारादि भिस्साकं ए आगच्छंती ते नित्यसिद्धाह तेशु कतिपयेशाम तदेव अन्तिमं जन्म भवती विजयम त्वयी योगह भोगहाच एतद्वयम अपि अस्ति जनक राजे अपि योग भोगव आस्ताम अतह एव सह राजर्शिह राजाच रुषिहीच इती कथ्यते नारदह देवर्शिह शुकह ब्रम्हर्शिह एतावत कालं संभाशना नंतरं श्वी रामक्रिष्णह प्रकृतिस्थः जातह अस्ति संप्रति भक्तै साकं पूर्ववत वक्तुम् शक्नोति सहा केदारं गातुम् उक्तवान केदारह गायन्नस्ति मनसह व्यताम कथं वदानि सक्की केदारह इतोपि कानिचन गीतानि गीतवान तस्य गानानंतरं परमहं सह पुनह वक्तुमारब्धवान केशवसेनस्य भ्रात्रीयह नंदलालह स्वस्य बित्रब्राम्ह बंधु भिस्साकं स्रीरामकृष्णस्य समीपे उपविष्टहा अस्ति प्रामकृष्णस्याल